Hello what's up guys, my name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see keys in React application. जी हाँ गाइस, तो React application में keys बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है एंड आपको ये समझना ज़रूरी है कि keys को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं एंड उसका सही तरीका क्या है एंड आप कैसे फाइंड आउट कर सकते हो कि keys आपको एक्चुअल में दिखता कब है। ठीक है, तो ये वीडियो सच में बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आपको जल्दी से लेके चलता हूँ अपने वी एस कोड एडिटर पर एक फाइल क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, जिसका नाम होगा keys dot J S X. Code में शेयर कर दूंगा एंड मैं ये कोड को यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ। परफेक्ट, सेम हमने जो टू डू एप्लीकेशन बनाया था ना वही है, बट मैंने एक डिफरेंस ये किया है यहाँ पे कि उस टू डू एप्लीकेशन में मैंने एक इनपुट फील्ड भी दे दिया है यहाँ पे, सिंपल सा। मैंने क्या किया guys, sorry not <laughs> over here, over here मैंने एक इनपुट फील्ड दे दी जिसका नाम मैंने टाइप इक्वल टू टेक्स्ट रखा है एंड बाकी कुछ नहीं किया। बाकी बस मेरा ये जो इनपुट वैल्यू था उसको मैं जहाँ पहले you know एकदम बाद में ऐड कर रहा था, अब मैं स्टार्टिंग में मेरी जो वैल्यू उसको टॉप पे ऐड करूंगा एंड नीचे नीचे जो भी प्रीवियस वैल्यू रहेंगे वो नीचे नीचे आते रहेंगे, जो भी नया वैल्यू होगा वो ऊपर आ जाएगा। बस इतना ही डिफरेंस है। अब आप इसको एकदम लाइव देखिए, आपको पता चल जाएगा मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। It's very important. ये जो टू डूज था उसको हटा के मैं कीज कर दे रहा हूँ। ऑलराइट, परफेक्ट। अब आप ध्यान से देखिएगा, आपको पता चल जाएगा। यहाँ पे इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ, सॉरी इसको नहीं, local host five one seven three. So this is our to do list. ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एप्पल, तो मुझे एक इनपुट फील्ड आ गया। सिंपल, कुछ नहीं है, हम ऑलरेडी ये कर चुके हैं, बट मैंने जस्ट एक इनपुट फील्ड ऐड की एंड बस मैंने एक और चीज़ क्या कर दिया कि अब जो भी डेटा हम ऐड करेंगे वो पहले क्या हो रहा था, वो पहले बॉटम पे ऐड हो रहा था, बट अभी हम उसको ऊपर करेंगे। लेकिन उससे पहले I love Apple, simple मैंने I love Apple लिखा। अब मैं अगर यहाँ पे मैंगो लिखूंगा तो क्या होना चाहिए? अब अगर मैं मैंगो लिखता हूँ तो क्या होना चाहिए? होना ये चाहिए कि मैंगो ऊपर ऐड हो जाएगा एंड ये जो इनपुट फील्ड है इसके साथ ये एज it is रहेगा एंड मैंगो का अपना खुद का एक इनपुट फील्ड चाहिए, आई मीन आ जाएगा। But boom guys, see this is the harsh reality, जहां पे आप देख लो I love Apple जो पहले एप्पल के पास होना चाहिए, I mean Apple के पास था, अब वो मैंगो ने छीन लिया, वो तो कुछ नहीं। अब अगर मैं ऑरेंज भी कर देता तो अब वो ऑरेंज के पास चला गया। एक काम करता हूँ, I love mango, चलो ठीक है, ऑरेंज में I love Apple है, मैंगो में I love mango मैंने कर दिया। बट अब यहाँ पे अगर मैं ग्रेप्स ऐड करूँगा, ये देखो अब वो ग्रेप्स के पास I love Apple चला गया और ऑरेंज के पास I love mango चला गया एंड मैंगो एंड एप्पल दोनों एक दूसरे का मुंह देख रहे हैं, भगवान ये क्या हो गया, समझ रहे हो? तो ये प्रॉब्लम आ सकता है एंड ये क्यों हुआ मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। सो गाइस उसके पीछे का रीजन जो है मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले आप इस स्लाइड्स को देखिए, पूरा animation के थ्रू मैं आपको बता रहा हूँ कि क्या हो रहा है। देखो, a string or a number that uniquely identifies it among other items in that array. तो इसका सिंपल मतलब ये है कि आपके React एप्लीकेशन में जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो एंड then आप जब उसके अंदर लिस्ट डिफाइन करते हो तब वहाँ पे हमें कीज डिफाइन करना पड़ता है एंड कीज ये मेक श्योर करता है कि वो एकदम यूनिक हो, जिसके चलते React को ये पता चले कि हाँ ये जो यूनिक आईडी है ये इस पर्टिकुलर लिस्ट आइटम को बिलोंग करती है। समझ रहे हो? जैसे आप स्कूल जाते हो, स्कूल में जब आप क्लास में एंटर करते हो तो आपको एक रोल नंबर असाइन होता है, तो उस पर्टिकुलर क्लास में आपका रोल नंबर अब बाकी किसी और को नहीं मिलेगा। Roll number ten present sir, दो तीन लोग एक साथ तो प्रेजेंट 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 नहीं बोलेंगे ना, हर एक रोल नंबर पे कोई एक ही पर्सन जो है स्टूडेंट वो बोलता है। तो वैसे ही कीज आपका एक रोल नंबर का रोल प्ले कर रहा है यहाँ पे। एंड uh, इट बस इतना मेक श्योर करना है कि आपका ये यूनिक होना चाहिए, ठीक है। एंड और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको पता चलेगा। Let's say keys tells React which array items each component correspond to, जो मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, so that it can match them up later. This becomes important if your array items can move, get inserted और गेट डिलीटेड। अभी देख ली कीज के साथ कुछ तो हुआ है जिसके चलते हमारा जो एक्चुअल डेटा जो इंसर्ट होना चाहिए था प्रॉपरली बट वो नहीं हुआ। तो अब हम इसको समझते हैं एक सिंपल तरीके से। ऑलराइट गाइस, तो फाइनली हमारा जो animation है हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। आप एकदम रिलैक्स हो जाइए एंड कुछ समय के लिए आप बस ध्यान दीजिए, कुछ करने की नीड नहीं, सिर्फ सुनिए अच्छे से। See this is our code right. Let's say हमने कुछ एरे में हमारा डेटा था, अब मुझे उसको क्या करना है, मैप के through one by one list के फॉर्म में दिखाना है। तो आ, हम क्या कर रहे हैं, React में जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो आपको ऑलवेज कीज यूज़ करना चाहिए, बट हम कीज यूज़ नहीं कर रहे, की एट्रीब्यूट हम भूल गए। Now React JS बहुत आ, जानता है, आई मीन उसके पास इतना दिमाग है कि वो ऑटोमेटिकली जो इंडेक्स है उसको एज ए की ऐड कर देता है। एंड जब भी आप मैप मेथड यूज़ करते हो आपको जो सेकंड आपका आर्गूमेंट है करंट एलिमेंट के बाद वो आपका इंडेक्स ही रहता है, तो वो यहाँ पे ऐड कर देता है, ठीक है। तो ये जो डेटा था कुछ रियलिटी में आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा होता है, जिसमें यूएल के अंदर एक एल आई, दो एल आई, क्योंकि हमारे दो डेटा थे तो दो एल आई मुझे दिखाई दे रहा है। ये सेम पीस ऑफ कोड मैं आपको यहाँ पे भी दिखा सकता हूँ। ये देखो, ये मेरा डेटा है, ठीक है। एंड यहाँ पे आप देखोगे जब इसको मैंने कोड में कुछ इस तरीके से रन किया था, you know, ये देखो मैप मेथड की मदद से, and here we have this index. फिलहाल मैं इंडेक्स यूज़ कर रहा हूँ, बट अगर सपोज हमने नहीं किया होता या हम सिंपल इंडेक्स यूज़ कर रहे होते, and here we have this L I, ठीक है। तो रियलिटी में कुछ वो आपको दिखता ऐसा है। ये देखो आपका कोड जिसमें we have U L and we have four L I, ठीक है, दिख रहा है ना आपको यहाँ पे कुछ आपको ऐसा दिखता है। तो I hope आपको पता चल गया ये क्या हो रहा है यहाँ पे। अब ध्यान से देखिएगा, let's imagine अब मैं क्या कर रहा हूँ, ये एकदम सही वाला है फिलहाल। अभी मुझे यूट्यूब को एट दी एंड में ऐड करना है, तो अब होगा ये कि the React will generate a new tree of structure. समझ रहे हो, React JS क्या करता है, न्यू अपडेटेड ट्री क्रिएट करता है जिसमें वो कंपेयर करता है, देखता है कि क्या हो रहा है। Since we are using indexes, जब हमने न्यू आइटम को ऐड की तो बहुत क्लियरली देख सकते हो कि हमारा जो एक आइटम है that is ये वाला पार्ट, की विथ टू यूट्यूब जो वैल्यू है वो एट दी एंड में ऐड हो गया है। चलो ठीक है, मैं अब थोड़ा और बॉटम पे चलता हूँ। तो अब आप यहाँ पे एक चीज़ बहुत क्लियरली देख सकते हो, I know वो आपको बॉटम पे दिख रहा है, एंड that is कि अब एक्चुअल में बारी आती है किसकी, रिकॉन्सिलिएशन प्रोसेस की, बेसिकली फेज जिसके अंदर डिफिंग एल्गोरिथम अब ये चेक करता है, ये मेक श्योर करता है कि इन दोनों में बेसिकली अभी फिलहाल तो आपको <laughs> एक्चुअल में कोड दिखाई दे रहा है जेएसएक्स वाला, बट इन रियलिटी वो आपका एक ट्री होता है एंड वो ये चेक करता है कि कौन सा जो नोड है जो एक्स्ट्रा ऐड हुआ है या अपडेट हुआ है, ठीक है। तो हमारे केस में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बहुत क्लियरली दिखाई दे रहा है कि ये जो की with zero and then one वाली जो वैल्यू है वो अनचेंज्ड है, उसको कुछ भी नहीं हुआ है। बट हाँ, हमारे यूएल में एट द एंड में एक न्यू एल आई ऐड हुआ है विथ की वैल्यू टू, जिसका टेक्स्ट नोड की वैल्यू है यूट्यूब। तब अब क्या होगा, React JS जो है हमारे React डोम को इन्फॉर्म करता है, डिमांड देता है, बोलता है भाई ये जो एक पर्टिकुलर न्यू एलिमेंट है, आप हमारा जो न्यू, अ, अपडेटेड डोम ट्री होगा उसमें आप उसको ऐड कर दीजिए। एंड द मोमेंट वो ऐड कर देगा वहाँ पे, तो हमारे यूजर इंटरफेस पे ये जो एक्स्ट्रा डेटा है वो दिखाई देगा। तो इसलिए अगर मैं यहाँ पे वापस लिख देता हूँ, अ, टेस्टिंग या कुछ भी ऐड करना चाहूँ तो वो मुझे वो दिखाई देता है। फिलहाल अभी टॉप पे, बट हम वो बॉटम पे ऐड कर रहे हैं, सिंपल। तो यहाँ तक आपको पता चल गया। नाउ अब हम सेकंड सिनेरियो देखते हैं जहाँ पे अब आपको प्रॉब्लम आने वाली है एंड वो हमें कभी करना नहीं चाहिए एंड ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेट्स इमेजिन अब जो ये, अ, डेटा हम एट द एंड में जो ऐड कर रहे थे, अब हमें एकदम टॉप पे ऐड करना है, ठीक है। सो आप देख सकते हो कि यहाँ पे अब ये जो सब्सक्राइब करके एक जो न्यू आइटम है वो हम ऐड कर रहे हैं। एंड गाइस अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, है ना। वो हम एट द बिगिनिंग में ऐड कर, आप खुद देख सकते हो यहाँ पे। तब फिर से वही होता है, द मोमेंट कुछ भी डेटा ऐड होता है, अपडेट होता है, डिलीट होता है, तो एक न्यू ट्री क्रिएट होती है जहाँ पे रिकॉन्सिलेशन प्रोसेस में ये चेक किया जाता है कि किसको चेंज किया गया है या क्या अपडेट हुआ है या क्या न्यू ऐड हुआ है, ठीक है। तब आप यहाँ पे बहुत क्लियरली आई मीन देख सकते हो, सिंस हम इंडेक्स यूज कर रहे हैं as keys, keys of all items will change. जितने भी आइटम्स थे सबके कीज की जो वैल्यू है वो चेंज हो गई। इससे पहले जब हमने देखा था एट द एंड में प्यारा सा एक न्यू आइटम ऐड हो गया था जिसमें की अपडेट हो गई थी, टेक्स्ट नोट अपडेट हो गया था। बट now सबके कीज चेंज हो गए क्योंकि हमारा ये जो एप्लीकेशन है वहाँ पे जो आइटम है वो एक कीज, आई मीन जो भी उनको एक यूनिक की डिफाइन किया जाता है। जैसे आप स्कूल जाते हो, मैंने जैसे बताया, जब आप एंटर करते हो नया एडमिशन लेते हो आपको एक न्यू रोल नंबर मिलता है एंड वो रोल नंबर ही आपको बताता है कि भाई ये रोल नंबर का इंसान कौन है, समझ रहे हो। आपका वो चेंज नहीं होता रहता है। वैसे ही React में भी सेम वही फंडा है, कीज की जो वैल्यू है वो डिफाइन करता है कि उसमें कौन सी वैल्यू है। बट थोड़ी देर पहले की जीरो की वैल्यू थापा थी, बट नाउ अब वो सब्सक्राइब हो गई है। इटका, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये कि सबकी की की वैल्यू चेंज हो गई, हर एक एलिमेंट जो था, आइटम जो था, सबकी की की वैल्यू चेंज हो गई। एंड ऊपर से ध्यान से देखना अब क्या हो रहा है यहाँ पे, React JS जो है वन बाय वन कंपेयर कर रहा है एंड उसने ये देखा भाई की तो चेंज हुआ हुआ, साथ ही साथ जो वैल्यू है वो भी चेंज हो रही है। इवन आप यहाँ पे देखोगे कि जो, अ, ये जो टेक्स्ट नोड है, इवन ये जो की विथ वन, की विथ वन, उसका पहले टेक्निकल था, अब वो थापा हो गया। एंड साथ ही साथ React JS को अब ये रियलाइज हो गया कि एक की टू करके एक न्यू, अ, लिस्ट आइटम है जो ऐड हो गया है एट द एंड में, ठीक है ना।
At the end React dot JS will update text node of L I at the beginning and it will append L I at the end. इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि ये जो स्टार्टिंग में, ठीक है, ये जितने भी दो दो एल आई जो थे उस उन्होंने सिर्फ उसका जो ये टेक्स्ट नोड है उसको अपडेट की, क्योंकि की तो बराबर था, एंड एट द एंड में उन्होंने एक एल आई को अपेंड कर दी, मतलब ऐड कर दी। बट वेट, प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि हम तो डेटा, आई मीन जो भी हमारा आइटम है वो तो हम एकदम टॉप पे ऐड कर रहे थे, ये बॉटम पे कहाँ से ऐड हो गया? एंड एक एलिमेंट को ऐड करने के लिए सबका वैल्यू हमें चेंज करना पड़ रहा है, you know, सबका की चेंज हो जा रहा है, टेक्स्ट नोड चेंज हो जा रहा है, तो ये तो बहुत गलत है ना। React.js is updating text node of all the li elements when it shouldn't have. This is happening because index being used as a key, and आपने तो ये key use भी नहीं की थी, हम ये assume कर रहे हैं यहाँ पे। Now that's why your key should never ever change for an element. This can cause a lots of problem, and मैंने आपको दिखा भी दिया। तो ये वही प्रॉब्लम है, फिर से रिफ्रेश कर रहा हूँ, यहाँ पे आप आइए देखिए ध्यान से, आ, है ना, एप्पल, ठीक है, यहाँ पे मैं फिर से लिख देता हूँ आई लव एप्पल, एंड मैं अब यहाँ चलता हूँ मैंगो ऐड की, एंड बूम गाइस, खत्म, उधर ही खत्म। तो इसका एक सिंपल रीजन तो क्या था मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखिए। सिंपल तरीका तो ये था कि ये जो पर्टिकुलर कोड है ये हम सबसे पहले ऐड कर रहे हैं, एंड द मोमेंट आप पहले ऐड करोगे तो कीज तो हम इंडेक्स ही यूज़ कर रहे हैं, तो no matter what key zero always top पे ही रहेगा, बस टेक्स्ट नोड चेंज होता जाएगा, एंड एट द एंड में आपका एक न्यू एल आई ऐड हो जाएगा, जो कि गलत है। तो एटलीस्ट उसको ठीक करने के लिए मैं एक शॉर्टकट तो ये कर सकता था कि मेरा previous data as it is रखिए, लेकिन जो भी न्यू डेटा ऐड होगा उसको एकदम एंड में ऐड कीजिए, एकदम एंड में। अब एंड में क्या होगा, की सभी के सेम रहते हैं ऊपर, टेक्स्ट नोट सभी सेम रहेगा, एट द एंड में बस एक नया की उसको असाइन हो जाएगा, एक न्यू वैल्यू उसको मिल जाएगी, है ना। अब इसको रिफ्रेश कर रहा हूँ, अब ध्यान से देखना, अब मैं अगर एप्पल करता हूँ एंड यहाँ पे आई लव एप्पल, ठीक है। अब अगर मैं यहाँ पे मैंगो करता हूँ एंड एंटर हिट करता हूँ, बूम गाइस, अब वो अपनी जगह ही है, आई लव मैंगो। अब लेट से मैं यहाँ पे ऑरेंज कर देता हूँ, ये देखो अब यहाँ पे हो ये रहा है सिंपल। जब मैंने आपको स्टार्टिंग फर्स्ट animation वाला दिखाया था, फर्स्ट सिनेरियो जिसमें हम एट द एंड में ऐड कर रहे थे, भले ही हम कीज यूज कर रहे हैं बट हम एट द एंड में ही उसको अपेंड करें, इसका मतलब ऊपर को हम कुछ चेंज नहीं कर रहे। बट द मोमेंट हम एट द टॉप पे ऐड करना चाहेंगे, keys will be always zero no matter what, and वो आपका टेक्स्ट नोट चेंज कर देगा, एंड ये जो इनपुट वैल्यू उसको ये फील होगा, अरे मैं तो की जीरो का वैल्यू था, ना कि की वन या ना कि एप्पल का, उसको एप्पल से थोड़ी कुछ लेना देना है, उसको तो की से लेना देना है। तो गाइस ये एक तरीका था कि डेटा आप ऑलवेज बॉटम में ऐड कीजिए, लेकिन हमेशा ये तो रहेगा नहीं, बहुत बार ऐसा होता है कि हम ऊपर टॉप पे ऐड करते हैं, तब उसके लिए गाइस आपको फिर क्या करना पड़ेगा, किसी भी पार्ट किसी भी समय किसी भी वैल्यू को अगर you know future में चेंज होना है या डिलीट होना है, जो भी होना हो, उसके लिए guys always we need to use state. तो अब आपको इसके लिए भी एक नया स्टेट क्रिएट करना पड़ेगा, उसको डिफाइन करना पड़ेगा एंड देन आप यूज़ कीजिए, तब आप बहुत इजीली एट द टॉप पे ऐड करोगे एंड जब भी कुछ भी लिखो बराबर वो ऑलवेज उसी के साथ ही अटैच रहेगा। तो ये कॉन्सेप्ट है, आपको समझना जरूरी था कि क्या होता है ये फंडा। एंड हाँ, जल्दी से एक चीज़ मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे अगर मैं कंपोनेंट्स पे चलता भी हूँ तो ध्यान से देख लीजिए, here we have this keys, ये देखिए की जीरो, की वन, की टू, देखा आपने, आपको पता चल गया ना यहाँ पे कैसे आपको कीज़ की वैल्यू। देखो आपने कभी सोचा नहीं होगा बट कीज़ हमें बहुत ज़रूरी है गाइस, इसको हमें समझना ज़रूरी था कि फंडा क्या है इसका एंड ये कैसे चलता है। तो ऑलवेज मेक श्योर कीज़ आपका एकदम यूनिक हो। एंड मैंने बहुत वीडियो बनाया इसके ऊपर, अगर आप देखते हो so here I have this part जहाँ पे मैंने बताया था, आ, देखो React best practices no one will tell you, ये एक वीडियो था। एंड दूसरा ये वीडियो जो मैंने कल के दिन बनाया, best way to store to do values, उसमें मैंने unique ID for our index for our keys वो बताया। तो थर्टी नाइन एंड देन हमारा ये जो बेस्ट प्रैक्टिसेस है thirty eight and then thirty nine, इस वीडियो को जरूर चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत अच्छे से आइडिया आ जाएगा, ठीक है। So yeah guys this is it, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप जो मैंने animation के थ्रू आपको दिखाना चाहा आपको आइडिया आ गया होगा, पता चल गया होगा। कुछ भी डाउट आता आप वापस से इसको एक और बार देखिए, थोड़ा सा इस पर रिसर्च कीजिए, कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं हूँ यहाँ पे आपकी हेल्प करने के लिए, मैं आपकी जरूर हेल्प करूँगा, ठीक है। सो गाइस प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बहुत मेहनत लगती है ऐसी वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। एंड दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा। मिलता हूँ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, till then guys thank you so much, take care.